डियर स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सारे खैर से होंगे, ठीक तरह से होंगे। कोरोना का जो कहर है वो बढ़ता जा रहा है ना, इसकी जुल्म की जो लकीर है वो आगे आगे बढ़ती जा रही है, लेकिन इसको ख़त्म होना ही है। It has to vanish, इसको ख़त्म होना है। Death is ultimate. तो लेकिन तब तक जब तक इसकी मौत वाक़ा हो, हो जाए, किसकी? कोरोना वायरस की, आपको तब तक एहतियात बरतना है, एहतियात करना है, क्योंकि एहतियात ही ज़िंदगी है। Prevention is better than cure. परहेज़ इलाज से बेहतर है। और परहेज़ क्या है? You know these things, आप इन चीज़ों को जानते हो जो परहेज़ में है, जैसे मास्क पहननी है, ये लगानी है, हाथ बार बार साफ करने हैं, सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, दूर बाकी लोगों से बैठना है, हो सके घरों में बैठना हो, अपने आप को घरों में ही आइसोलेट कर, आइसोलेट नहीं कर सकते हो घरों में, घरों में यानी आपका जो राबता हो वो कम हो जाए। और अप्रोप्रिएट सोशल बिहेवियर किसे कहते हैं? जो आजकल का बिहेवियर है, it is a Covid appropriate behaviour, यानी जो कोविड हमें बताता है क्या करना है, किस तरह चलना है, किस तरह बैठना है, किस तरह उठना है, यही कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर हमें अपनाना है। सिक्स्थ से लेकर एट्थ तक के बच्चों को आज हम पढ़ाएंगे एडवर्ब्स ऑफ प्लेस। ये बिल्कुल आसान है लेकिन मुश्किल भी है। सिक्स्थ और सेवन्थ एट्थ के बच्चों के लिए थोड़ा कठिन टॉपिक है, थोड़ा मुश्किल है। एडवर्ब्स ऑफ प्लेस हमें बताता है where thing is is happening, where thing happens और हैपन्ड, यानी काम कहाँ पे हुआ या कहाँ पे हो रहा है या कहाँ पे हो चुका है, या काम कत गमज, काम कत गि या काम कत गसान। मगर युस एडवर्ब्स ऑफ प्लेस आसान यह मॉडिफाई करान एडजेक्टिवन कह, यह एडजेक्टिवन करान मॉडिफाई कह, न तुम पोर्मुत डेफिनेशन एडवर्ब्स ऑफ यम एडवर्ब्स आसान तम हसा मॉडिफाई करान एडजेक्टिवन या करान वर्ब्स। मगर यह थोन याद, यह करान मॉडिफाई सिर्फ वर्बन, यह एडजेक्टिवन करान कह। या अंग्रेजीस मज वनान यित कन, they modify the verbs only, not adjectives. और यह प्लेस कहाँ पे होता है, यानी यम कतत आसान, यम आसान मेन वर्ब पत, यथ वर्बस यम क्या करान, यथ यम मॉडिफाई करान तम पत यम आसान प्लेस, यानी तम पत आसान यम लगित। दिमो अस अमुक मिसाल, He took his child outside, यहाँ पे टुक वर्ब है, इम पत आउटसाइड, यानी तम न्यू पनुन बच नेबर। आउटसाइड क्या आउटसाइड जाय, so it is adverb of place, adverb of place. He took his child outside. But यह बिल्कुल थवन जहनस मंज कि आउटसाइड टुक पत लगित, ये टुक के बाद प्लेस हुआ है, लिहाजा it modifies the verb and are placed after the main verb, ये मेन वर्ब के बाद होते हैं। Take one more example, he built a house nearby. इसने एक मकान बनाया था कहाँ? नज़दीक में, नियर बाय, नज़दीक जगह है। चलो नज़दीक में मेरा मकान है, लेकिन नज़दीक जगह है ना, लिहाजा ये बिल्ट जो है ना इसमें ये वर्ब है, इसके बाद नियर बाय है, और नियर बाय क्या है? एडवर्ब ऑफ प्लेस है, लिहाजा it modifies the verbs only, ये सिर्फ मॉडिफाई कर लेता है वर्ब्स को और वर्ब के बाद आ जाता है, मेन वर्ब के बाद आ जाता है। और I am going back home, I am going back home, ये जो बैक है ना ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, और गोइंग के बाद गोइंग वर्ब है, इसके बाद प्लेस होता है। और ये आपको जहन में रखना है कि एडवर्ब्स ऑफ प्लेस मॉडिफाई, ये मॉडिफाई कर लेता है only verbs not adjectives, verbs को एडजेक्टिव्स को नहीं। और प्लेस कहाँ पे होते हैं? मेन वर्ब्स के बाद। ठीक, वन मोर एग्जाम्पल, और एक मिसाल लेते हैं। I am looking around but could not find my friend. मैं बाहर देख रहा हूँ, इधर उधर इधर देख रहा हूँ, इर्द गिर्द देख रहा हूँ, लेकिन मैं अपने दोस्त को नहीं पा नहीं पाता हूँ, कहाँ पे है वो। लुकिंग अराउंड, लुक वर्ब है, इसके बाद अराउंड है, अराउंड प्लेस है, अराउंड हमारे इर्द गिर्द ये प्लेस के साथ रिलेट है, प्लेस है, और लिहाजा ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है। ये हमें बताता है कहाँ पे चीज़ होता है, कहाँ पे काम होता है। ये सिर्फ वर्ब को मॉडिफाई कर लेता है, एडजेक्टिव को नहीं है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें ये है कि ये मेन वर्ब के बाद प्लेस होते हैं। Let me repeat the things for you, मैं आपके लिए फिर से चीज़ें दोहराऊंगा। पहले क्लास में हमने पढ़े एडवर्ब्स, उसके बाद एडवर्ब्स ऑफ टाइम टाइम पढ़े, इसके बाद एडवर्ब्स ऑफ डिग्री पढ़े, और आज क्या पढ़ते हैं? Adverbs of place.
डियर स्टूडेंट्स, पहले आपको याद रखना है कि हमने डेफिनेशन एडजेक्टिव एडवर्ब की इस तरह दी है कि adverb is a word or a phrase that modifies verb or adjective. ये फ्रेज होता है या वर्ड होता है जो मॉडिफाई कर लेता है किसको, एडजेक्टिव को या वर्ब को। और सिंपल में मैंने आपको बताया कि it adds something, ये ऐड करता है कुछ चीज़ें किसको, या वर्ब को या एडजेक्टिव को। लेकिन एडवर्ब्स ऑफ प्लेस जो होते हैं they modify the verbs only, ये सिर्फ मॉडिफाई कर लेता है वर्ब्स को, ये एडजेक्टिव्स को मॉडिफाई नहीं कर लेता है। और इसकी जो प्ले जो जगह होती है ना, ये कहाँ पे प्लेस होता है, ये मेन वर्ब के बाद होता है, मेन वर्ब के बाद होता है। इसकी हमने एक मिस दो तीन मिसालें भी दी। फिर मैं दोहराता हूँ इन मिसालों को, I repeat these examples, in examples को मैं रिपीट कर लेता हूँ। He took his child outside, took यहाँ पे वर्ब है, आउटसाइड यहाँ पे एडवर्ब ऑफ प्लेस है और टुक के बाद है। आप ज़रा जहन को let's prick your mind, आप प्रिक कीजिए अपने जहन को थोड़ा, क्यों जो टुक है ये आउटसाइड के साथ रिलेट है, इसी को ये मॉडिफाई कर लेता है, लेकिन टुक के बाद है ये, लिहाजा ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है। और आउटसाइड यानी अगर हम मकान के बाहर जाएंगे, इसे हम आउटसाइड कहते हैं, ये प्लेस है। दूसरी मिसाल, Rashid built a house nearby, Rashid built a house nearby, इसमें वर्ब कौन सा है, बिल्ट, ये बिल्ड की पहली फॉर्म, दूसरी फॉर्म है, लिहाजा ये वर्ब है। Built a house nearby, built और नियर बाय को आपस में आप जोड़िए, ये चीज़ें, वो बिल्ट को कौन नियर बाय मॉडिफाई कर लेता है, लेकिन बिल्ट के बाद क्या है, नियर बाय, लिहाजा ये एडवर्ब ऑफ प्लेस। और नज़दीक में हम जिसे कहते हैं नज़दीक जगह है। और एक मिसाल लेते हैं, I am looking around but could not find my friend, मैं इर्द गिर्द देख रहा हूँ लेकिन मैं अपने दोस्त को नहीं पा रहा हूँ। बह और योर वुचान मगर मे दोस्त पनुन लबनह यिवान। गो लुक अत मज मेन वर्ब, अराउंड क्या अराउंड अत मज एडवर्ब ऑफ प्लेस, मगर यह लुक पत आमुत, गो यह अमिस करान मॉडिफाई, अत वर्बस यह मॉडिफाई करान, बेयि यह प्लेस सत रिलेट, यह हसा यह एडवर्ब ऑफ प्लेस। मे उम्मीद कि तोह आसो यह जहनन ताम वोतमुत, तोह आसो समझस आमुत। अगर यह समझस आस आमुत कह, अगर कोई कोताही रह जाए पढ़ाने में, you can call, आप कॉल कर सकते हो seven zero zero six six seven double one zero six, इस पे वॉइस कॉल भी कर सकते हो। और स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप पे आप मैसेज भी डाल सकते हो कि व्हाट्सएप ग्रुप में त्रोव मैसेज कि सर अस न आव यह समझस कह, it needs repetition, आप दोहराए इसको। बह दोहराव यह चीज़ ताकि ये वीडियो क्लास को मकसद आसान कहें।